बिहार के युवाओं को खेलो के प्रति प्रुसाहित करने के उदेश से युवार खेल फाउंडेशन 30 अक्टूबर से खेलो बिहार प्रतुकता का आउजन करने जा रहा है इस प्रत्युक्ता के द्वारा बिहार के प्रतिवाओं को खेल के छेतर में एक नया मंच दिया जाएगा उक्त बाते राधानी पटना के बिली रोड इस्थित एक के नीजी होटल में आयोजित एक प्रिस वारता के दोरान युवा खेल फाउंडेशन के अध्यक्ष अरून सिंग ने कही मीडिया को समबोधित करते हुए अरून सिंग ने कहा कि इस प्रतिवाओं के द्वारा हम बिहार की प्रतिवाओं को राष्टिय अस्तर पर ले जाने का प्रयास कर रहे हैं वहीं युवा खेल फाउंडेशन के सची पुंदन सिंग ने बताया कि इस खेल प्रतिवाओं में बिवीन खेलों का आयोजन किया जाएगा जिसमें फुटवाल, कबडडी, बॉलीबोल, हाई जम, लॉंग जम, टैनिस, पैंडमिंटन, खोको और प्रेंक एंड फिल्ड रे फाइनल प्रतिवक्ता के द्वारा प्रतिवाओं को एक नया मंच परदान करेंगे बड़ी, फुटवाल, वॉलीबोल, हाक्की, रेसिंग, लॉंग जम, लॉंग जम, लॉंटन, टैनिस, टोटल इसमें दस गेम्स हैं पहला सीजन में हम लोग दसी गेम्स करा रहे हैं, नेक्स सीजन में हम लोग और भी खेलो को अपने खेलो भी हार के साथ इसमें जोरेंगे इसने महिलाएं भी पार्टिसपेट कर सकती हैं, इसमें तीन गेम महिलाएं के लिए जिसमें वो पार्टिसपेट कर सकती है, इसका एज 15 अब और जो भी प्लेयर रजिस्टर करना चाहते हैं वो वेबसाइट से रेजिस्टर कर सकते हैं, और फेलोविहार.com हमारा है और महिलाई के लिए तीन गेम्स हैं हाई जंप लॉंग जंप और रेसी है तो भाई रखकर भी इसके अब यहाद से आगे भी खिलाड़ी बुठा कर दे रहेंगे यहाद नहीं इसमें हमने तीन कैटेग्री रखना है दिस्ट्रिक लेबल पर होगा जोन होगा और एक हमारा सेंट्रल लेबल जो हमने स्टेट लेबल का नाम दिया है जिससे कि हम लोग फिल्टर करके एक अच्छे टैलेक्ट को फाइनल लेबल तर लेख जाएगे और उनको जो भी स्टेट लेबल से हमारे असोसियेशन है उनके नजर मिलाके उनको टैलेंट लाके देंगे ताके उन